नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Daily Chhattisgarh Current Affairs series में। आज हम 24 जून के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। इस वीडियो की PDF आपको हमारे Telegram पर मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए पिछले वीडियो में हमने जो भी पढ़ा था उसके क्विक रिवीजन हम कर लेते हैं। निम्न में से किस जिले में शासकीय योजनाओं की जानकारी के लिए एलईडी स्क्रीन वैन को रवाना किया गया है? इसका सही उत्तर है महासमुंद। हाल ही में कहाँ खेत निर्माण के दौरान दसवीं ग्यारहवीं सदी के प्राचीन मंदिर के अवशेष मिले हैं? इसका सही उत्तर है आरंग में। पेंड्रा में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने इंदिरा उद्यान में किसकी प्रतिमा का अनावरण किया है? इसका सही उत्तर है श्रीमती इंदिरा गांधी का। पिछले वीडियो का क्विज क्वेश्चन है कि माता सीता ने छत्तीसगढ की किस नदी में सबसे पहले अपने पांव पखारे थे? इसका सही उत्तर है मवई नदी में। ध्यान रखिएगा दोस्तों, पिछले वीडियो में जो मैंने बनाया था उस टाइम में अपडेट्स बहुत कम थे और इतने कम अपडेट्स में ना मेरे को वीडियो बनाने में अच्छा लगता है ना मेरे को पढ़ाने में अच्छा लगता है, इसलिए किसी किसी दिन वीडियो गैप करके मैं एक साथ मर्ज करके वीडियो बनाता हूँ। बट कुछ स्टूडेंट्स मेरे को कॉन्स्टेंटली मैसेज कर रहे थे कि सर आप गैप मत किया कीजिए, इसलिए मैंने इतने कम कंटेंट के साथ मैंने वीडियो बनाया था। चलिए आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। छत्तीसगढ में खनिजों से वर्ष 2022-23 में कितने करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त हुआ है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 12,941 करोड़ रुपए का। छत्तीसगढ में जो है ना खनिजों से वर्ष 2022-23 में ना 12,941 करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त हुआ है। यह राशि जो है ना वर्ष 2021-22 की तुलना में ना 636 करोड़ रुपए अधिक है और वर्ष 2021-22 में कुल खनिज राजस्व जो है ना 12,305 करोड़ रुपए प्राप्त हुआ था। वर्ष 2017-18 में खनिज राजस्व आय लगभग 4,911 करोड़ रुपए थी, जिसकी तुलना में ना वर्ष 2022-23 में खनिज राजस्व आय जो है ना ढाई गुना से ज्यादा है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, यहां से संभावित प्रश्न बनते हैं कि वर्ष 2022-23 में कितने करोड़ रुपए का रिकॉर्ड राजस्व प्राप्त हुआ है, और दूसरा होता है कि वर्ष 2021-22 की तुलना में कितने करोड़ रुपए जो है राशि अधिक है। ठीक है, ये दो क्वेश्चन यहां से बनते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। छत्तीसगढ में कहां सिकल सेल संस्थान का विश्व स्तरीय सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनेगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी Raipur में। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने राजधानी Raipur के देवेंद्र नगर चौक जेल रोड में सिकल सेल संस्थान के सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का भूमि पूजन किया है और इस कार्यक्रम की जो अध्यक्षता है ना वो स्वास्थ्य मंत्री श्री टी एस सिंहदेव ने की है। इस संस्थान का जो निर्माण है ना वो 2.96 एकड़ भूमि में किया जाएगा, जिसमें ना इसकी लागत जो है 48 करोड़ बारह लाख रुपए की है। इस सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में विश्व स्तरीय सुविधाएं उपलब्ध होगी। यह पहल न केवल प्रदेश के लोगों के लिए बल्कि जो अन्य सीमावर्ती राज्यों के लिए भी लाभप्रद होगी। और न सिकल सेल से न छत्तीसगढ की आबादी के लगभग 10% लोग ग्रसित हैं। और अक्टूबर 2022 से ना प्रदेश के सभी जिला अस्पतालों और शासकीय मेडिकल कॉलेजों में सिकल सेल जांच एवं परामर्श केंद्रों की शुरुआत की जा चुकी है।
अब आप पूछेंगे सर सिकल सेल क्या होता है, तो उसके बारे में भी आपको जानकारी दे देता हूं। सिकल सेल जो है ना एनीमिया एक जेनेटिक रोग होता है, जिसमें क्या है ना ये शरीर में जो मौजूद रेड ब्लड सेल्स होते हैं ना उन पर प्रभाव डालता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। मलेरिया मुक्त छत्तीसगढ़ अभियान चलाने के बाद छत्तीसगढ़ में मलेरिया में कितने प्रतिशत तक की कमी आई है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पैंसठ प्रतिशत तक की कमी आई है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने ना कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि पिछले साढ़े चार साल में स्वास्थ्य विभाग में अभूतपूर्व कार्य हुए हैं और मलेरिया मुक्त बस्तर अभियान के बाद छत्तीसगढ़ में जो है ना मलेरिया मुक्त छत्तीसगढ़ अभियान चलाया गया, जिसमें मलेरिया में ना पैंसठ प्रतिशत तक की कमी आई है। अगला प्रश्न है, राज्य शासन द्वारा छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 का आयोजन कब से किया जाएगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 17 जुलाई से। तो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 का जो आयोजन है ना वो 17 जुलाई 2023 से शुरू होगा। छत्तीसगढ़ के पारंपरिक खेल गतिविधियों को प्रोत्साहित करने और प्रतिभागियों को मंच प्रदान करने और उनको खेलों के प्रति जो है ना जागरूकता बढ़ाने और खेल भावना का विकास करने के लिए छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 का जो आयोजन है ना वो 17 जुलाई को हरेली त्योहार से किया जाएगा। और नगर पालिक निगम Bhilai के 1 से 5 जोन में छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का आयोजन जो है ना 17 जुलाई से 31 अगस्त 2023 तक आयोजित की जाएगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां से जो प्रश्न बनते हैं ना, ये छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 का आयोजन कब किया जाएगा? 17 जुलाई को किया जाएगा। किस त्योहार से किया जाएगा? तो हरेली के त्योहार से किया जाएगा। और इसको याद रखने का सबसे अच्छा तरीका क्या है पता है कि हर वर्ष जो हरेली का त्योहार जो है ना कौन से दिनांक में आ रहा है, ये अगर आपको पता है तो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक हरेली के त्योहार में उसी दिनांक से शुरू होगा। क्लियर है? अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में अपने डाउट लिख दीजिएगा, मैं अगले वीडियो में इसको क्लियर जरूर करूंगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। छत्तीसगढ़ में गौमूत्र खरीदी में कौन सा जिला पूरे प्रदेश में शीर्ष स्थान पर बना हुआ है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रायगढ़ जिला। राज्य शासन द्वारा ना जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए गौठानों में गोबर के बाद गौमूत्र की खरीदी की जा रही है और इस गौमूत्र से जो ना खेतों के लिए जो ना कीटनाशी का निर्माण किया जा रहा है। और इस गौमूत्र खरीदी में ना रायगढ़ जिला पूरे छत्तीसगढ़ में शीर्ष स्थान पर बना हुआ है। रायगढ़ में अब तक जो ना अठारह हजार तीन सौ चौरानवे लीटर गौमूत्र की खरीदी की जा चुकी है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में सघन कुष्ठ रोग खोज अभियान एवं नेत्र ज्योति अभियान कब से कब तक चलाया जाएगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 15 जून से 10 जुलाई 2023 तक।
छत्तीसगढ़ शासन द्वारा ना मलेरिया छत्तीसगढ़ मुक्त अभियान के साथ साथ राष्ट्रीय कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम एवं राष्ट्रीय अंधत्व निवारण कार्यक्रम को शामिल कर छत्तीसगढ़ में सघन कुष्ठ रोग खोज अभियान एवं नेत्र ज्योति अभियान जो है ना 15 जून से 10 जुलाई 2023 तक चलाया जा रहा है। छत्तीसगढ़ में ग्रामीण व शहरी क्षेत्र के मितानिन कार्यकर्ताओं द्वारा जो है ना घर घर सर्वे कर उस परिवार के सभी सदस्यों का जांच, संभावित कुष्ठ रोग के मरीज व आंखों के अन्य रोग एवं मोतियाबिंद वाले व्यक्तियों की पहचान एवं सूचीबद्ध कर उचित इलाज संबंधी जानकारी दी जा रही है। चलिए दोस्तों, अब हम कुछ national international current affairs के बारे में चर्चा करेंगे। तो अगला प्रश्न है, नासा के आर्टेमिस प्रोग्राम में हाल ही में कौन सा देश शामिल हुआ है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए भारत। भारत जो है ना हाल ही में आर्टेमिस समझौते में शामिल होने का फैसला किया है। तो आर्टेमिस प्रोग्राम के तहत क्या होगा पता है? यूएस जो है उसका नासा जो है ना वो भारत के इसरो के साथ मिलकर स्पेस स्टेशन जो है ना वहां अपने एस्ट्रोनॉट्स भेजेगा। और ये जो है ना एक गैर बाध्यकारी समझौता है। इसका मतलब यह है कि गैर बाध्यकारी समझौता होने का मतलब यह है कि इससे भारत कभी भी इस समझौते से पुल आउट कर सकता है। ठीक है, क्लियर है। और ये जो आर्टेमिस प्रोग्राम है ना इसमें यूएस ने अन्य सात देशों के साथ मिलकर यह प्रोग्राम स्टार्ट किया था, जिसमें अब, अब भारत जो है शामिल हो गया है। अगला प्रश्न है, टाइम मैगजीन द्वारा जारी 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियों में कौन सी भारतीय कंपनी शामिल है? इसका सही उत्तर है option D NPCI. Time magazine ने ना हाल ही में दुनिया की 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियों की वार्षिक लिस्ट जारी की है। इस लिस्ट में भारत की national payment corporation of India NPCI सहित ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म मीशो भी शामिल है। दोस्तों आज के लिए आपका प्रश्न है, छत्तीसगढ़ का पहला स्पोर्ट्स कॉरिडोर कहां बना है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका सही उत्तर आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों उत्तर गलत हो या सही, आप इसे अटेम्प्ट जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.